Hello friends, this is Divya. Welcome back to my channel wellness and food. आज हम बनाएंगे vegetable idli. ये Idli नॉर्मल Idli से बिल्कुल अलग होती हैं, क्योंकि नॉर्मल Idli में बहुत सारी वेजीज हम नहीं यूज़ करते हैं। इन इडलियों के साथ आपको सांभर बनाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमने इनमें बहुत सारी वेजीज का यूज़ किया है। एकदम सॉफ्ट, स्पॉन्जी और जालीदार हमारी Idli बनी है। आप देखिए, आपको दिख रहा होगा एकदम कॉटन जैसी सॉफ्ट है और पीछे से भी एकदम जालीदार है। तो चलिए फ्रेंड्स, देखते हैं इस vegetable idli को कैसे बनाया जाता है।
vegetable idli बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कप सूजी ली है। आपके पास अगर फाइन वाली सूजी है तो आप वो भी ले सकते हैं और अगर आपके पास कोर्स वाली सूजी है तो आप वो भी ले सकते हैं। उसी के साथ मैंने यहाँ पे आधा कप दही लिया है, ये फ्रेश दही है। एक मिक्सिंग बोल ले लिया है, उसमें मैंने डाल दिया एक कप सूजी और साथ में ही डाल दिया है आधा कप दही। एक स्पून की हेल्प से दही और सूजी को अच्छे से मिक्स कर देंगे और उसके बाद हम इसमें डालेंगे पानी। दही और सूजी मिक्स हो गए हैं। मैंने आधा बोली इसमें पानी ले लिया है, जितना मैंने दही लिया था। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसकी हम कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर लेंगे। पानी लेकिन हम थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे, एक साथ नहीं डालेंगे। तो मैं इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के आपको लास्ट में बताती हूँ कि टोटल अभी मैंने इसमें कितना पानी डाला है। टोटल मैंने इसमें आधा कप पानी डाल दिया है, यानी जितना हमने दही लिया था उतना ही हमने इसमें पानी डाल दिया है। अभी इसकी कंसिस्टेंसी को हमने सेट कर दिया है। बाद में अगर और पानी लगेगा तो हम और पानी डालेंगे। इसको कवर कर देते हैं और कम से कम 15 से 20 मिनट के लिए कवर करके रेस्ट करने के लिए छोड़ देते हैं। कवर करने से जो सूजी है वो फूलकर अच्छे से सेट हो जाएगी। सूजी को कवर किए हुए 15 से 20 मिनट हो गए हैं। सूजी पहले से थोड़ी सी थिक हो गई है, यानी कि सूजी फूलकर सेट हो गई है। क्योंकि अब हम ये vegetable idli बना रहे हैं तो अब हम इसको और हेल्दी बनाने के लिए डालेंगे इसमें बहुत सारी वेजीज। तो यहाँ मैंने लिया है 2 से 3 बड़े चम्मच फाइन की हुई गाजर, यानी कि कैरेट। आप इसमें अपनी मनपसंद की कोई भी वेजीज डाल सकते हैं। उसी के साथ मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा टमाटर, जिसके कि मैंने बीज को हटा दिया है। थोड़ी सी मैं डाल देती हूँ येलो वाली बेल पेपर। बेल पेपर आप चाहें तो रेड, ग्रीन, येलो, ऑरेंज कोई भी जो आपके पास अवेलेबल वो डाल सकते हैं। इसी के साथ रेड वाली बेल पेपर भी मैं डाल देती हूँ। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया, 3-4 करी पत्ते को थोड़ा सा फाइन चॉप कर लिया है, वो भी साथ में ही डाल देते हैं। वेजीज आप चाहें अपनी मनपसंद की कोई भी और डाल सकते हैं। साथ ही मैंने इसमें डाला है फ्रोज़न मटर और फ्रोज़न कॉर्न। यहाँ पर मैंने थोड़े से काजू को इस तरीके से रफली चॉप कर लिया है, ये भी साथ में डाल देते हैं। अगर आपके पास काजू नहीं हो तो आप मूंगफली को भी चॉप करके डाल सकते हैं। इन सब वेजीज और काजू को इसमें अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। फ्रेंड्स, आप इसमें अनियन खाते हैं तो अनियन भी डाल सकते हैं। बस आपको एक बात का ध्यान रखना है कि वेजीज एकदम फाइन चॉप करी हुई होनी चाहिए, कोई भी बहुत ज़्यादा मोटी नहीं होनी चाहिए।
इस बैटर की कंसिस्टेंसी को दोबारा से एडजस्ट करने के लिए मैंने आधा कप पानी और लिया है। अब हम दोबारा से थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इस बैटर को बिल्कुल Idli जैसी कंसिस्टेंसी जैसा कर लेंगे। पानी हम थोड़ा-थोड़ा करके ही डालेंगे, एक साथ नहीं डालेंगे। हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी भी डालते जाएंगे और इस बैटर की कंसिस्टेंसी को एडजस्ट भी करते चलेंगे। तो मैं आपको लास्ट में बताती हूँ कि अब इसमें टोटल मैंने कितना पानी डाला है। यहाँ पर मैंने Idli के बैटर को एडजस्ट कर लिया है और इसमें थ्री फोर्थ कप से लेकर एक कप तक पानी लग जाता है और इसकी कंसिस्टेंसी को बिल्कुल Idli जैसा कर लिया है। तो चलिए चलते हैं आगे के प्रोसेस की तरफ। अब इसमें हम डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक। तो मैं यहाँ थ्री फोर टीस्पून के आसपास इसमें नमक डाल रही हूँ। नमक को भी बैटर में अच्छे से मिक्स कर देते हैं और आपका बैटर इस तरीके का होना चाहिए कि जब आप उसको गिराएं तो वो बैटर में जाके मिल जाना चाहिए। देखिए इस तरीके से ये बैटर में जाके मिल रहा है। तो चलिए अब हम आगे का प्रोसेस कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने ली है Idli के मोल्ड। इसको मैं ऑयल डाल के थोड़ा सा ग्रीस कर लेती हूँ ताकि जब हम Idli को निकालेंगे तो वो इजीली निकल जाएंगी। तो सभी मोल्ड में दो से तीन ड्रॉप ऑयल डाल दीजिएगा और ब्रश या हैंड की हेल्प से इसको अच्छे से ग्रीस कर लीजिएगा। तो मैं यहाँ पर अपने हाथों से इनको ग्रीस कर लेती हूँ कुछ इस तरीके से। लास्ट में इसमें डाल देते हैं हाफ टी स्पून बेकिंग सोडा। अगर आपके पास बेकिंग सोडा ना हो तो आप इनो का भी यूज़ कर सकते हैं। और इस सोडा को Idli के बैटर में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। सोडा को मिक्स करने के बाद आपको इसको वेट करने के लिए नहीं रखना है, तुरंत आपको इसको Idli के मोल्ड में डालना है। तो यहाँ ये सोडा मिक्स हो गया है और अब हम ले लेते हैं अपने Idli मोल्ड। उसमें एक से दो चम्मच इस बैटर का डाल देते हैं। मैं यहाँ पर हर एक मोल्ड में थोड़ा-थोड़ा सा बैटर डाल देती हूँ। देखिए आपको जो इसमें बैटर डालना है वो बहुत ज़्यादा ओवरफिल नहीं करना है क्योंकि ये फूलती हैं तो ये फिर एक दूसरे से चिपक जाएंगी। तो आप इसमें थ्री फोर्थ ही बैटर फिल करें, पूरा बैटर फिल ना करें मोल्ड में। यहाँ मैंने सभी मोल्ड थ्री फोर्थ भर दिए हैं। अब हम इनको लगा देते हैं स्टीमर में।
स्टीमर को मैंने पहले ही एक ग्लास पानी डालकर गरम कर लिया था पानी और अब मैंने फ्लेम को कर दिया है मीडियम। मीडियम फ्लेम पर सारी Idli मैंने लगा दी हैं। अब हम इसको 10 से 12 मिनट के लिए स्टीम करेंगे, यानी कि 10 टू 12 मिनट ही स्टीम करना है, इससे ज़्यादा स्टीम नहीं करना है। तो यहाँ पर 10 से 12 मिनट हो गए हैं और Idli हमारी अच्छे से फूल के सेट हो गई हैं। चलिए इनको चेक कर लेते हैं एक बार, Idli अच्छे से स्टीम हुई है या नहीं हुई है। उसके लिए हम नाइफ़ को इस तरीके से इंसर्ट करेंगे। अगर वो क्लीन आता है दोनों साइड से, यानी हमारी Idli अच्छे से स्टीम हुई है। हम हाथ से भी चेक कर सकते हैं इस तरीके से। ये Idli यहाँ स्टीम हो गई है। आइए इनको डीमोल्ड कर लेते हैं। Idli को गरम-गरम में डीमोल्ड नहीं करेंगे, इनको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे तभी हम इनको डीमोल्ड करेंगे।
सभी इडलियाँ यहाँ पे थोड़ी सी ठंडी हो गई हैं। तो मैंने यहाँ पर एक नाइफ़ ले लिया है। नाइफ़ की हेल्प से मैं इनको डीमोल्ड कर लेती हूँ। तो बस आप चारों तरफ से इसको स्क्रैप कर दीजिएगा इस तरीके से, तो ये बहुत इजीली डीमोल्ड हो जाती हैं। और आप देखिए हमारी Idli पीछे से कितनी जालीदार बनी है और ये हेल्दी भी है क्योंकि हमने इसमें बहुत सारी वेजीज का यूज़ किया और ये सॉफ्ट भी बनी है। तो मैं इसी तरीके से यहाँ पर सारी Idli डीमोल्ड कर लेती हूँ। आप चाहें तो इनको नाइफ़ की हेल्प से भी डीमोल्ड कर सकते हैं और आप चाहें तो स्पून की हेल्प से भी डीमोल्ड कर सकते हैं। तो यहाँ पर दूसरी Idli भी मैंने डीमोल्ड कर ली है। तो चलिए अब हम इन Idli को सर्व कर लेते हैं। फ्रेंड्स, Idli को मैंने हरी चटनी और केचप के साथ सर्व कर लिया है। आप चाहें तो इसको अपनी मनपसंद की किसी भी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.